बिस्मिल्ला रिवान रहीम अस्सलाम वालेकूं वीवर्स कैसे हैं आप लोग उमीद करती हूं आप लोग खेरिया से होंगे आज मैं आपके लिए बैगन के भृते की रेसिपी लेकर आई हूं यह बहुत जबरदस्त और टेस्टी रेसिपी होती है तो चलें अज़्जा लेकिन अज़ा नोट करने से पहले मेरी आप से रिक्ष्ट है कि आप मेरी वीडियो एंट तक देखें शुक्रिया तो चले आएं अज़ा नोट करते हैं बैगन के बठते में कहके जाएगा देखें यह मैंने बैगन लिया है इसको मुने चूले पे मुझे इसको थोड़ा से जलाना है पकाना है तो वह मैं आपको दिखाऊंगी अच्छा इसमें जो ग्रेवी में मसाले जाएंगे वह मैं आपको दिखाती हूं यह देटी स्पून भरके मैंने अद्ध लसन का पेस्ट लिया है वन टी स्पून भरके मैंने कुटीवी लाल मिर्चे लिये हैं यह एक मैंने मीडियम साइस Caesar की जिर है कि इस तरह कट्कर eating इस तरह कृषिए अजया और आदा पाव कुटिंग ओल्ड तो चले स्टार्ट करते हैं ब्यगन के बॉर्था पहले हमने ब्यगन को चूले पर इसको सेखना है ताकि अच्छे अंदर से गल जाए तो चले स्टार्ट करते हैं तो देखिए विवर्स बैगन के बढ़ते के लिए यह मैंने विल्कुल धीमी आज पर मैंने जाली रखिए इसके ओपर मैंने बैगन सारे इस तरह रख देना ताकि यह अच्छे से तो एक साइट से थोड़े से नरम पढ़ जाएंगे तो पिर हमने इसको पलटना है तो देखिए विवर्स यह बैगन अच्छे से हो गए बस इसको मैंने दो तीन मिनट के बाद इसको निकाल देना है और यह अंदर से अच्छे से पग है और इसकी स्कीन जो है वो मुझे निकालना है तो बस दो तीन मिनट के बाद मैं आपको स्कीन निकाल की दिखाऊंगी तो देखिए वीवर्स यह पैकन अच्छे से अंदर से कल गए है अब मैंने इसका अंदर से बढ़ता निकालना है पुरा इस तरहां सारा मैंने पुरता ताकि इसकी बस इसकी जो जलीवी होना है तो यह अंदर से जो सॉफ्ट हो गया यह निकल जाएगा तो देखिए वीवर्स यह मैंने इसका बढ़ता सारा अंदर से निकाल लिया और यह स्कीन चलीवी यह मैंने इसको फिक देनी है अब इसी तरह जितना भी बैगन है उसको सब के इसी तरह निकालना है तो देखिए फ्रेंड अब इसको मैंने इस तरह अच्छे से चुरी से ही म में नाय गरम कर लिया पैगन के बढ़ते के लिए पहले मैं जीरा डालना इसमें पिस के साथ ही हमें यह जा अगी है बेकिन प्याद मैं इसमें डालती है लेकिन प्याद को बिल्कुल ब्राउन इकना इसकी कच्छी पक्ती ही रहना जाएं तो देखें, प्यास बस इतनी ही मुझे कच्छी पक्षी चाहिए, इसके साथ मुने लसन अधर का पेस्ट दालें, इसके साथ मुने अधर लसन अच्छा सा दूहूं गिया है, अब मैंने इसमें तमाटे दालें, अच्छा रुबर इसमें जो है, प्यास देए बड़ें देखें, दरम मसाला हाप टीच हो रखता हो जाएगा, और रट किली तकी पिए जाएगा, अपकी भी लेटें जोने जाएगा, साथ ही नमक भी जाएगा, इसके साथ ही हमने थोड़ो सा पानी याट करना है, ताकि इसके मसाले की कच्छा पन और कमाटर अच्छी से गल जान देखें मसाला अच्छा सा बुंगrivा बैगन का बुटा बना करकि रखा था ही है, और हरी मिर्चेन दाल के, अभी मैंने इसके बैगन का बुटा बुंग से बुनाइक कर ना में और नमक चेक करना कर ननमक कम है तो आप उपर से नमक और और एड़ कर सकते हैं, तो देखें विवर्स अभी इसको मैंने अच्छे से बहनाई की करने ही कि उपर इसका आईल आजाए और सारे मसाले और बैगन वगएरा सब एक जान हो देखें बैगन की अच्छी से मैंने बुनाई कर दिये अब उपर से मैंने हरदनिया गानिश के लिए थोड़ा सा डाल दि है आप इसको बनाएं मेरे स्टाइल से चापाती सलात के साथ आप सो खाएं तो बहुत लजीज और टेस्ट टेस्टी रेसिपी है यह अगर आपको मेरे यह पैगन के पुट्टे की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए अ और अपने जितने भी एशिदार अजीज और अकारिब के साथ शेयर कीजिए असलाम अलेकुम और अपने बाता की यह अर आपको पिलगां ।